नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे बात करने से पहले हम हाथ जोड़ना चाहता हूँ। आदित्य चोपड़ा और RaniMukerji, मत मट्टी पलीत कीजिए उस महान इंसान का नाम। बहुत मेहनत से बनाई है यशराज फिल्म्स, यश चोपड़ा साहब ने। सालों साल, दशकों दशक ब्लॉकबस्टर फ़िल्में दी हैं। काका से शुरुआत की थी और हमारे घिसे पिटे बादशाह खान तक, जब तक वो जीवित थे वो कामयाब था। जैसे ही वो गए, आदित्य चोपड़ा गया, उदय चोपड़ा गया, यशराज गया, बादशाह खान गया। बादशाह खान से मेरा मतलब आपके शाहरुख खान, एस आर के। hichki फ़िल्म को फ़िल्म कहना हर उस फ़िल्म मेकर के मुँह पे जूता होगा जो फ़िल्म बनाना चाहता है। इतनी घटिया फ़िल्म है कि मेरे पास शब्द नहीं है। मैं बहुत हंसता था उदय चोपड़ा पे, पर आज मैं उनसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मुझे माफ़ कर दो। उसे छह सात साल पहले ही अकल आ गई थी कि फ़िल्म इंडस्ट्री से उसका कोई लेना देना नहीं है। उसने कसम खा ली थी कि मैं अपने जीनियस बाप का नाम और मट्टी पलीत नहीं करूँगा। वो अकल अब तक आदित्य चोपड़ा को नहीं आई है, उनकी बहू RaniMukerji को नहीं आई है। उनके जाते ही आदित्य साहब बना रहे हैं बेफिक्रे, ये hichki. सब्जेक्ट ठीक है, अरे फ़िल्म में एक एंटरटेनिंग सीन तो डालो। इतनी रद्दी फ़िल्म है hichki. था मेरा मन कर रहा था उठ के किसी को धोऊं, और तुम लाए खंबा। खंबा मंगाया है दोस्तों, बार है मेरे घर में। पच्चीस दिन मेरा ऐसा गंद देख कर आता हूँ। मैं अपना रेगुलर शिवास नहीं पीता हूँ। उस दिन मेरे सर पे हज़ारों काले कुत्ते भौंक रहे होते हैं। उस सर दर्द से बचने के लिए हम अपन हम ब्लैक डॉग मंगाता हूँ। तैयारी करो।
अपने परिवार की अपनी सलामती और बेहतरी चाहते हैं और मेरी तरह आपको भी ये सेशन स्पेशली बनाना पड़े, ना बनाना पड़े तो भैया इस फ़िल्म को दूर दूर से ही अलविदा कह देना। मैं देता हूँ इस थर्ड क्लास फ़िल्म को ज़ीरो स्टार और मेरी बिज़नेस रेटिंग वो भी रहेगी ज़ीरो, क्योंकि दस करोड़ के अंदर अंदर ये फ़िल्म खत्म है। ये हमारी गारंटी है। इस बात को लिख लो। वाह! बस इतना ही दोस्तों। अपने इस होस्ट और दोस्त काहेगा ब्रांड यार। मेरा तो मिट्टी सैंड बना दिया इस फ़िल्म ने। दिमाग काम करना बंद हो गया है। चलता हूँ दोस्तों, दुआओं में याद रखना।